अगर मैं मर जाता तो क्या हुआ था आपको पता नहीं चलता लेकिन बताने के लिए एक कहानी अभी भी बाकी है वैसे मेरी यहालत उस कहानी कांथ है लेकिन कुछ कहानी हो कांथ जब ऐसा होता है तब एक नहीं शिरुवात होती है यह उस कहानी की शिरुवात है वह भी कहानी है वोस देर? वह प्रे अच्छा? कर दो कर दो लो करती है टुक पर्टानों को जाए करते हैं प्रेवसी प्रेवसी जरो प्रेवसी एक चलिग पनलेजने हैं प्रश्रीज करने प्रफ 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 उन्हार सिद्ट कन प्रफ खेख बाव प्रफ जा प्रफ उसेंगा है झाल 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 तुमने देर कर दी तुम्हें घबरा गया था मैं आदी हो अंकल फिर भी हमें ये सब खत्म करना है न ठीक है बास कर अंकल दक्षिन केरल के कुछ उंची जातवालों को परिशानी हो रही थी उन लोगों की आदत और हरकत की वजह से उनकी जमीन और जायदाद लोट रही थी अब वो लोग कर्ज लेने लगे और अपने घर गिर्वी रखने लगे और धीरे धीरे उनके पास कुछ नहीं बचा सब कुछ खोने के बाद वो लोग वहां से यह सोच कर निकले थे कि वो अब कभी वापस नहीं आएंगे और ठेक उसी तरह इस शहर की भी कहानी है एक जमाना था जब यह शहर सर्फ अमरिका को नहीं बलकि पूरी दुनिया को रोजगार देता था और जमाने में इस शहर में कई कमपनीज और फैक्टरीज खास कर मैनिफैक्टरिंग यूनिट्स शिरू हुई थी आटोमेबिल कैपिटल अफ दे वर्ल्ड अमेरिका के जितनी भी बेस्ट सिटीज थी उनमें से डेट्रॉइड नमबर वन थी अट अल सीम्ड टू गूट तो लास्ट और अट वास्ट अट वास्ट नाइनटेन सिक्स्टे सेवन में बलाक रिवल्लेशन हुई थी वो विनाश की शुरूआत थी वहां के काले लोग सिर्फ सरकार और उंचे पत के अधिकारियों के खलाफ ही नहीं बलकि गोरे लोगों के पूरे समाद के खलाफ थे और उनका क्रोध भड़का दुनिया को रोजगार देने वाला डेट्रॉइड शहर चल कर राक होने लगा दुनिया में अब आटो मोबिल्स मैनेफेक्चरिंग, जर्मनी, जिपान और साउथ कोरिया में होने लगी अब धीरे धीरे डेट्रॉइड में कमपनीज और फैक्टरीज बंद होने लगी इस तरह इस शहर में कई लोगों का रोजगार मिलने का सपना तूड गया अब इस शहर में सिर्फ एक ही कारो बार जोरदार चलने लगा Crime and that flourished बढ़ती बेरोजगारी वाले शहर में गैंग वार्ट्स और ड्रक ट्राफिकिंग होने लगी केनेडा का डेट्रॉइड के पास होनी की वज़े से Crime करके उदर भागना असान था और इस तरह से केनेडा से डेट्रॉइड और डेट्रॉइड से केनेडा लोगों का आना जाना होने लगा और उसी भीड में केरिल का एक परिवार भी डेट्रॉइड आया ये कहानी उनकी है ये कहानी हमारी है ये परिवार भी दक्षिन के रिल से सब कुछ खोने के बाद यहां रोजी की तलाश में आया था दे गेव अब, डिट्रोइड एंड अस, वी डिंट इससे बताने से पहले तुम एक बार फिर से सोच लो एम जी आर, फूटी कोड़ी के बिना आया, बड़ा आदमी बना, और जनता की सेवा की मैं भी कुछ ही नहीं कि जैसा हूँ, एक भी पैसे के बिना डिट्रोइड आया, जनता की सेवा, ये मुझसे नहीं हुआ मैं करी नहीं पाया, जानते हो क्यों, इनके जैसे लोग ही, हमें कंदी नाली का केड़ा समुझकर हमेशा दबाते रहते थे, अरे, सामर्तु गरम है, थोड़ाओ डालो ना, मैं अँ सारी करें लोग उआ के दूए लोगा है। जिस घ्रोगा थे को प्रशेरा मुझसे हो जिह को जा है। रेल जिएकस ट्योगा है, यह रख। खो भी है। यह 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 अन्तों की लिए अब यह जब कभी भी आइना देखेगा तो इससे दामोदर की याद आएगी यह बात जाकर एंथनी से कह देना चंदरन सांबर यह भी ना कि दामोदर सत्ताइस साल पहले जब सिविल वार शुरू हुई थी तब दामोदर अपना देश छोड़ कर यहाँ आया था वो सिर्फ मार पीट और गयर कानूनी काम जानता था जब उसने अपने जिन्दगी का सफर शुरू किया तब वह बहुत छोटा था समुदर और जंगल के रास्ते से होते हुए दुनिया के कई देश और शहर से गुजरते हुए वो किसी तरह पहुचा टॉरंटो जिन्दगी और मौत से हर पल लड़ते हुए वो आदमी अब जिन्दगी को खरीब से देखने लगा अब जिन्दगी की दूसरे इनिंग के लिए दामुदर को इस शहर में आना पड़ा और यहां उसने फिर से जिन्दगी की शिरुवात की डेट्रॉइट में बेद भाव की वज़े से पूरे बर्वाद हुए डेट्रॉइट शहर में दामुदर के हाथ एक नया धंधा लगा रेडिक्स, डेट्रॉइट्स लेटिस्ट पार्टी ट्रॉग उसने वहां से नई शिरुवात की और उचे मुकाम तक पहुच गया यह रखलो नहीं चाहिए लेकिन हमारा इसाब इसके साथ खत्म होना चाहिए अदी बिना सोचे संजे बोल रहा हूँ जो हुआ उसे बूल जाओ हम दोनों साथ रहेंगे तो क्या हो सकता है उसके बारे में सुचो आपने वादा किया था कि इस काम के बाद मेरा करजा खत्म हो जाएगा और मैं अजाद हो जाओंगा इसने जो कुछ भी कहा इसमें घलत क्या है यह बताओ ना हमने करजा चुका दिया अब हमें छोड़ों भूल गया इससे पहले तु अकेला आया था और इसी तरह तुने बात कही थी याद है ना यह कैसे हुआ था सेल्वन आदे बिल्कुल सही कह रहा है अड्रील इस ड्रील यू कैन गो मैं तुम्हारा पीछाने करूंगा लेकिन याद रखना तुम मेरे साथ रहो या ना रहो ओन दे स्ट्रीट ओफ डेट्राइट तुम हमेशा मेरे ही आदमी कहलाओगे डर उसका मतलब क्या था उस दिन मुझे समझ में नहीं आया बट आज आए वाक्ट आवे आए वस अफ्रेट इनके बारे में जानके भी पिना कुछ किया आपने उन्हें छोड़ दिया जब कोई ठाल लेता है कि उसे जाना है तब उसे रोकना नहीं चाहिए सल्मन इट्सो के वापस आने के लिए उसे किसी तरह समझाना पड़ेगा कैसे एवरीबड़ी हैस सम्थिंग तो लूज फाइंड दैट्स प्रेग्रेट इसे लेकर डॉमेस्टिक अभ्यूस की समस्याओं के लिए पीडित लोगों को एक मौका हम देने की कोशिश करते हैं ताकि को होगो कर सके हमारी फाउंडेशन पेड़ी दौरतों के लिए यह चोटी सेवा कर रही है वट यव दन फर दो कम्यूनिटी इस रेली ग्रीट यह सब आपनी शुरू कैसे किया अनी परस्नल और ट्राजडी एक्स्पिरेंस्स जीपिका कर बखोने कोर ओपने मौम् वो आरी है हाँ लेट्स गो मान हाई दीपिका हाई अजू डेटेक्टिव एहमेद सदियक ड्रग पेडलिंग करने वालों के पीछे पढ़ने वाला सक्त आफिसर मिशिगन से एंटी ड्रग पेडलिंग आफिसर को खास बोलाए गया है ये ड्रग पेडलर कार्लूस के लावा एक और कारण से इधर आया है डिट्रोइड अडर्वल्ड में सौर्थ इंडियन प्रिजिंस बार्न तो एश्रे-लंकन तमिल फादर और मल्याली मॉदर आहमाद इस फ्लॉएंट इस फ्लॉएंट इन बोथ ये नहीं दूंक इसका नहीं रू मॉभाव ब। एक्रण च्क्राण स्वार्वा स्क्राव्ट इस बालत प्रिश्ट कर्णाओ अंडिव अगर एक्रण झाल इसम्ट इस भी तो एक अच मॉपतर ।ो इस इस तो ये पाउप इस अगर मैं अगीं टी कृटल इस फादर नहीं म क्या है ये रेडिक्स डिट्रोइट्स लेटेस्ट पाथी ड्रग क्या तुम इसे बेचना चाहोगे स्टॉक की कोई कमी नहीं है स्टॉक बेचेगा तो तुझे कमिशन मैं दूंगा नहीं काना मुझे मेरे पास और भी दूसरे काम है या राइट तुम दुने इहां क्या करें हो कमान लेट्स डान्स कमान दान्स मेरा भी मूट नहीं है डांस करने का वहाने मत बनाओ चोटे बच्चे हो क्या कमान लेट्स दान्स चलो आओ ना शी राइट और भी मुटे बच्चे हा या राइट कुछ चीजे मैं भूल नहीं पाया, घर में माबाप की नणाई, मेरे ने चाहते हुए भी वो सपनी बार-बार मेरी आखों के सामने आते हैं लो, कॉफी पीलो, आप ठक गए न भासकर अंकल, इस जगे से इस जिन्दगी से, क्या कर सकते हैं, अगर ये काम हमने छोड़ दिया तो, बहुत दिनों से मेरे दिमाग में बात चल रही है, गाओं का करजा चुकता करके गाओं में एक NRA अकाउंट खोल कर और बच्चों के नम में FD डाल कर मैं और मेरे वीवी कहीं भी जाकर रह लेंगे, आप दोनों को इस्पेशली बुलाना पड़ेगा क्या, आकर खाना खा लीजिए, चलो खाते हैं, आपको बच्चों की बिलकुल फिक्र नहीं है, ये दिन भर क्या करता है मैं भी नहीं जानती, बताओ कहां थे तुम, मैं अपने फ्रेंज के साथ था, तुम पक्का उसी लड़की की पींशे भाग रहे होगे, तुम्हें हर चीज मजाक लगती है, पता है प्राइवेट स्कूल की फीज कितनी है, आज तुमने सिर्फ दाल ही बनाई है, नहीं मटन फ्राय भी है, दू क्या, जब बाप को ही शर अगल हो जाओंगी, हम अपने काउं को छोड़कर यहां आएं लेकिन पैसा कमाने के लिए तैयार ही नहीं है, मैं भी गयराज में आउं क्या, लो सुन लो, बस इसी बात की कमी थी, आरे उसे आने दो ना, वो काम सीखेगा तो अच्छा ही है ना, घर में थोड़ी मदद करन क्यों दी, हाँ, वो तो कर ही देगा, हाँ, तैंक यू, यह है राजन कोर्या कोर्स, मौडरन डेट्रोइट की सक्सेस स्टूरीज में से एक इनकी है, और्लाइंडो इनवर्सिटी से राजन ने मास्टर्स डेग्री हासिल की, स्टूडेंट हाउसिंग में ब्रूकर के की, मिशिगन इवर्सिटी में से एक मौका मिला और इसने पैसा इन्विस्ट किया, फिर नौर्थ डिट्रोइट में अपनी एक रियल एस्टेट फर्म खोली, आरक एजनसी के नाम से. हाई, सीमा, हाई, ओपनिंग हो गई हाँ, बस अभी खत्म हुआ, राजन को पता है, मैं यहाँ पर आने वाला हूँ, राजन ने अपने फ्रेंट्स को इंवाइट किया, और मैंने अपने फ्रेंट्स को, मुझे यहाँ देखकर तुम दोनों के बीच कोई प्रॉब्लेम तो वो नहीं सेक्रेटरी कौन थी, कौन, तुम अची तरह से जांदे, मैं किस बार में बात कर रही हूँ, मुझे क्या पता, तुम किस के बार में पूछ रही हो, पिछली बार भी जब मैंने पूछा था, यू हैड थे सेम आंसर, फिर शुरू हो गए, क्या का तुमने, जवाब दो, राजन, मैंने सोचा था, तुम दोनों मा वेटी कम से कम आच तो नहीं लड़ोगी, अब मैं यहां और नहीं रह सकता हूँ, मेरे पेपर का क्या हुआ, तुम्हे अपने पेपर की पड़ी है, पिछली दिनों मैं पोर्ट में गया हुआ था, उसके बारे में तुम्हें क्या पता, पोर्ट, कौन से पोर्ट, एहसा जवाब मत दो, एह मत प्लीज अंदरस्टैंड, अब मैं वो काम नहीं करता हूँ, टोरॉंटो से शेहर में आने के बाद तुम्हारी हेल्प करने वाला सिर्फ मैं ही था, और अब तुम मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे हो, अच्छी बात है तो फिर तुम अपने बैक्ग्राउंड और ऐसा हेलम एप्लिकेशन की बात, भूल जाओ, कुछ नए लोग अब यह धंदा कर रहे हैं, कुछ दिक पहले पॉलेंड वाले के साथ उनकी मीटिंग भी थी, चंदरन को अमेरिका में शरणार्थी का स्टेटस चाहिए था, उधर पॉलेश और श्रे-लंकन गयां के बीच का ही सालन से लड़ाई चल रही थी, तो बीच पहले हैं, यह प्रकार के निए हैं, यह प्रकार को अब भी था रही थी, चंदरन को केरिल से था, उसे खुद नहीं पता था के वो डिट्टोइड अंडरवल्ड का मेडियेटर का बन गया, I have been kicked out my house twice, चंदरन ने सूचा कि Antony जो Polish gang leader था उसे दामुदर रनत्नम नाम के नहें खिलाडी सेगर मिलवाया चाहें, तो एक compromise settlement हो सकता है, he was wrong, one week, you have one week to get back to me, दामुदर, please, please, let's go, I am not with the deal, come, come, दामुदर कम, भाई चलो, दोनों पार्टी छोड़ना नहीं चाहती थी, अगर यह लड़ाई शुरू हो गई तो, it will take us all, यह नई पार्टी कौन है, अशोका बार, इससे ज्यादा में और कुछ नहीं कह सकता, हलो, हाँ, मैं अभी घर में नहीं हूँ, I am sorry, हाँ, मैं अबने गार्डन के लिए कुछ सामाल लेने आई हूँ, चाहिए तो आप नैंसी की घर में दे दीजे, आप नहीं हूँ, आप लू नहीं हूँ, अबने ले इसा रहाँ हूँ, सुनी खुँचर ने हुआ है, यूू। हम आखे है? जर उल नहीं काई है वीघी है जो अवि़ पेट जांगे कNow.. वह हम उन्साइ草 तो और्रच अगली छर्मनर bushes ने झान जाय दो जायख चब म कप्या OF इस है सीमा अभी तुम कहां हो कोई और हिंट नहीं है जो तुम हमें बता सोको सब कुछ बहुत चल्दी में हो गया सिर्फ तीस सिकंड के अंदर है मैं जिस्ट गिवी टो मिनिट्स ओके ओके सीमा अर्यों कोई एक आदमी बहुत चल्दी में मेरी तरफ दोड कराया हूं मुझे कुछ नहीं हो रहे जाए हूं मुझे दोड़े और है जत्वादित में अर्यों मेरी पुरानी सिमा को क्या हूअ मेरी पुरानी सिमा को है यह पुरानी बात मात भी पूंदी वहाईट में है ढ्लानी की कोई बात मी है सब ठीको जाएग तो झाल झाल कर दोगा झाल! झाल कि अप्युटी के लिए सूटू अप्युटी कर से दरने जरुटी जरुटी कर रहर… यह विए वन्हार वा शुटी अटर व्युटी वर्याज्य विए? כulturत्ने! वब एंतने! वब एंतने! वे वंदाने उन्हाने दामुटी एंखे विए बाँ देख़ रख़ देख़ जा राख़ दामोदे नेक रख़ उना रख़ देख़ नाग्या जाग ? वास्करी जरे से भुक्तिक हो श्रूमकर करें तो कि अभी से बहुड क्या है जा में रखर सम्क है यॉज है एक लिग एक चला किनी कार थेए मैं जो समय जाने पोचाई और ऑस का नाम इने पूछा विसका नाम तो दुड़की का भी लिए अन्डियन थी तब तो तुम अपनी जनम पत्री साथ लेके जाओ ना रिष्टा भी आगे बढ़ाने की बात कर सकते हो नसीब अच्छा था कि जान बच गई पागल सच में अब तुमको थोड़ा बच कर रहना होगा रामुदर ने सही कहा था यहां जितने दिन भी रहोगे ना बाकी की गैंग वाली यही समझेंगे कि तुम उसी के आदमी हो अगर मुझे स्रिफ अपने आप को बचाना होता तो कभी का बचा चुका होता मैं उस गाड़ी को रेड़ी करता हूं उससे दसारा डॉलर तो मिलेंगे वह पैसे आप अपने घर दे दीजिए इस काया थीन संभिया पिर हुआ इस आप सब्सक्राइब कर दो मेभी तोरन लेगा अटीए अटेवा इसे। यहाँ हैँ नाइटी साथी नाइट्ड दोल पाहाँ चोग तो उससे मस्त बना सकते हैं अप तो उससे बचाल में वारा तेरे का पाना मेरा क्या राज रहा हूँ और यह मज़ाग समझ रहे हैं इनको राजी करना बहुत मुश्किल है कि देपिका देपिका तुम यहां क्या कह रहे हो यह मेरा क्या राज है अच्छा अरे वो आदे समय पता नहीं क्या हुआ गाड़ी अचानक बंद पड़ गई क्या इसतार्ट करके यहां तक लाई हो किसी शोरूम में ले जाती अगर किसी शोरूम में ले गई तो लाइसνस इंश्योरंस चनम पत्री भी मांगे वो इसलिए यह इस भंगार शॉप में वाव क्या हाँ अधि भया चर को जल्दी से रिप्पेर कर दो प्लीस है यह सेवेंटीएट पॉंट्याग है ग्रॉंग सिस्टी नाइन पॉंट्याग है फोक फील्स लोट अन कॉलोवर्स ट्राग रेडियल्स वाव इंप्रेसिव अहां तुम्ने सही कहा अभी 69 है लेकिन पांट साल पहले जब हम इसे जंकियाट से लेकर रहे तब 78 ही था मैं और अधी ने बहुत महनत की और इसे मिल कर बनाया अधी अधी ने था विश्टी ने गया अधी इसे लोट खुच्छ के बहुत है और श्टी ब्लॉट बाग वीट फुली बिल्ट तो महरी ब्म्डव ब्लीट होने के वज़े से ओवर्हीत हो गई एग और टांक और पाइप को बदल कर एक को रेक्सी को रेकावर्यर्य यहाद वो लोग जल्दी करतेंगे I like it Okay, I'll call a cab home Hey, ऐसे कैसे, मैं द्रॉप कर दूंगा लेकिन तेरी पास गाड़ी का है Thanks guys for the ride मैं कल आपकी वर्क्शॉप में आ सकती हूँ क्या बस यो ही आपका काम भी देख लूंगी केस कुर्शी मैं आजाओ ना एनी टाइम वैसे भी कल में फ्री हूँ Okay भाया अच्छा हुआ गाड़ी जल्दी ठीक नहीं हो सकती हाँ और तू वां वर्क्शाप में अफालतू बैटकर क्या करेगा तो जाने की जरूत नहीं है यह को ने उसकी दीदी है क्या कैसी बात करो आदी बहिया वो उसकी माहें खुबसूरत है ना जो एक जमाने में दावाट पर देट्राइट के सुखे जगे में हमें अलग से रहना पड़ रहा है लेकिन यह जगे जो एक जमाने में दाहर्ट लेंड ओफ अमेरिका थी यहां हर एक कोने में एक मौका है ठीक से खेलेंगे तो यह हमारी होगी यहां इस जगे से विल रूल डेट्राइट लेगिन यहां मुझे क्या करना है पैसे हम देंगे तुम जो खेलना चाहते हो खेलो यहां इन्वेश्ट करो बादे ता अपने परसंट कमिशन देने से वो क्राइम नहीं होगा कर दो एक मिष्ट कर देंगे ता है है कराज, क्रीस, और ओल्ड स्कूल मसल, इस सो सेक्सी, मैन, कभी-कभी तो ऐसा लोग देता है ना, ओ गॉड आदी, तुम्हे तो जैकपॉट पर निशाना लगा है, अगर उसे तुमने फसा लिया, तो हमें कहीं जाने की जरुवत नहीं, मैंकट समझी नहीं, हरे ओ बेवकूफ, इस वीकेंड को शेरन के फामाउस के बेस्मेंड में एक पार्टी है, कम से कम तीन हजार डॉलर्स रेडेक्स का सेल्स होगा, अब ये रेडेक्स और आदी भाहिय सबसे बड़े रेडेक्स के डीलर है, हम सब उसके चेले हैं, तु अभी बिल्कुल नादान है अच्छू, लेट्स गो मैं अब ये अब टाइग, टिकिंग, सिटी, मुझे तो बस चारो तरफ कंदगी नसराती है, तुम जहां पले बढ़ियो हो वाह के अक्छूल रियालिटी तुम ने भी तक देखी नहीं है, अगर देखी होती तो, त्रस्ट मे, यूड़न्ट बी कम्लेण बाट ये लाइफ, त बाहर वालों की नजरों में मेरे पास सब कुछ है, रिच डाड, प्रिटी मॉम, बिग हाउस, बहुत ज़्यादा पैसा, लेकिन करीब से देखेंगे तो, कहने के लिए सही है तो, तुमारा घर और परिवार तो है, लेकिन क्या फाइदा, हमारे अपनी जब अपनी नहीं होते तो ये सब होने का क्या मतलब है, ये सब कुछ किसी काम का नहीं, ये नो, तो उल्ली वोल्ड आइफ, फिल आई बेलॉंग इन, इस यूर्स आदे, सुनो, काफी देर हो गई है, और देर करेंगे ना तो ममी पापा सामें डांट सुननी पड़ेगी, कम, मैंने कहा था ना, मुझे पता था, उसका उस पुलिस वाले के साथ जरूर कोई संबंध है, इसी तरह एंथोनी को भी हमारे प्लैन का पता चलता है, ऐसा रहा तो मुश्किल हो जाएगी भाया, जल्दी कुछ करना होगा, एँ, क्या है, है, है वाट्सप्ट अजल्दी क्या में रहाएगी, Spider-Man Homecoming के, two tickets मेरे पास हैं, So, I was thinking, maybe movie, dinner, me and you, Wait, like on a date? Yeah, Your date? मैं यहां को कि अच्छितग एब हम चुट और कote खबारी को वह एक एच सुन ल één अरवलगवपरेव के खुट ने कर दो यह और रिध जाए। थैज इससला मेरा आ चाहलने पर श्रयवरो बेता थो एक के श्यूल्स फूर्श कैज़ ने ना वह गाड़ी में आदी है ना उसकी गाड़ी में इल बी ओसम यह ओके वह टेवर देश्स नॉट यॉर ताइब दूड़ दूड़ आने पर वह लोग तेरे पास तौड कराएंगे तुछे पकड़ कर रोएंगे और काम होने पर वह अपना अगला शिकार दोड़ेंगे मैं बस जाता हूं कि वो मुझे पसंद करें यार सच तो यह मैं उसे भूल नहीं सकता हूं मुझे बहुत बुरा लगता है कि वह आदी भाया को पसंद करती है कैनी बलीव इट तुझे देखकर बुरा लग रहा है यार लेकिन हसी भी आ रही है देख्यार एक्चुली मुझे आदी भाया जैसा बनना है तिरे जैसा बनना है और वांट वी पार्ट अफ्यों वर्ल्ड मुझे मुझे इसके लिए क्या करना होगा रास्ते में बता दूंगा उसमें जाने के बाद तुम्हारे सभी दर्वाजे बंद हो जाएंगे और एक बार दर्वाजा बंद हो गया तुम वापस नहीं आ पाऊगे जानता हूं यह बता उज्जे करना क्या होगा तुम पक्का फैसला कर चुके हो हां कर चुका हूं यार टेट्रोइट में ड्रग ट्राफिकिंग दे स्ट्रीट जिनके हाथ में था वो ट्रांस्पोर्टर्स थे and I was the best मुझसे पूछे भी न दामोदर के लिए जो काम करने वाला था वो था अच्छी कि रडेक्स है कोई खेल नहीं तो कर भाएगा तो बता हाँ वो करेगा कि रात को ग्यारा बजे ग्रेहॉंट्स को दे दो लो कि डिलीवर करने के बाद सुबह इधर आजाना और अगर तुने कड़बड़की ना यह नया लड़का है यार सुन इस समझा दे हाँ जाओ किसी भी तरह से यह डिलीवरी नहीं होनी चाहिए यह दूसरा पैगे ना नहीं मुझे अच्छी तरह याद है हम इसे कबाड़ी से लेकर आए थे और आप इसको देखो जरा इसका तो लुकी चेंज हो गया है अब क्या करोगे इसका वैसे इसके पेपर नहीं अपने पास इसलिए तो अभी वीदर ऐसे पड़ा है नहीं तो कभी का बेच के पैसे कमालिया होता है कैसे रेइस्टर करके इसे लीगल करना पड़ेगा जिस दिन अज्जु कालेज बास आउट करेगा उसके हाथ में इसकी शावी दूंगा यह गाड़ी उसी के लिए अब तक उसका फोन नहीं है क्योंकि अगर उसका फोन आजाता ना तो अब तक रानी का भी फोन मेर पास आजाता जब तक वह सेटल होगा टेंशन बनी रहेगी क्या करूं बाब हो ना लेकिन वह तो आपका फर्ज है आप जितना टेंशन लेंगे उतना ही बढ़ेगा आजों के बारे में डरने की जरू नियॉक में रहकर साल में दो बार अपने देश जाकर लोगों ने दुनिया देखी है और वो अपने आपको यह कहते हैं जिन्दीकी में सबसे जदा मेहनत करने वाले लोग तो गल्फ में मौजूद है भाई तक ग्रेट अमेरिकन ड्रीम साब चूर चूर हो गया अब तीन हो गया ना लाइए मजे दीजिए मैं रख देता हूं रानी एंटीका फोन कॉल के लिवेटनी करते हैं हाई चलिए अब देता है झाल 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 ए झाल झाल तरसे यू झाल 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 करना है एजू बाशकर तुमल्याली हो गया व्यून इस व्यून कहां आजय रहे हूं गविन एक्टली टिस वार फॉन रहत था रहरा पास रहात रहे डुमेरे यहाँ, इसमें पुलिस को बताने की क्या सरो होते है, it's in US, राइट? जब एक प्लीज, आम्स आप, बढ़े लेग्स यह स्क्लीन एक जो बाद टीज, झाइए जब एक जो, बाइए ले जो दोगजों भी तुल सोग उड़ा है आदे, यह जो, आजयम तुम नहीं आए? यह बार्व माइन और तुम्हें क्या प्रोब्लम है मुझे दुर्सरी बारी में जाना है मैंने तुम दुनों से पूछने के बाद ही उन्हें हाँ कहा था था ना चलो कपड़े चेंच कलो तुम दुन मेरी साथ आरए हो मैंने कहा नमें नहीं आऊंगी इसको बोरिंग बोरिंग रेली पार्टी इंट्रस्टिंग बनाने के लिए तुम्हें इस तरह की चीज़े चाहिए होती है यह नियुक्ते के लिगा रहे है कि यह सब क्या है दीपू यह तुम क्या कर रही हो है मैंने तुम्हारी परविश इस तरह की ति यह रगा है यह सब कौन सिखाता है तुम गाले एकंदा इस कम ची जरुरत नहीं है और मैंसे भी अपने कोई छोटी बच्ची नहीं रह गई हूं आपको कुछ भी कहने का हख नहीं है कि आई हेट यू दिपिका दिपिका वेल टन कि यहां बैटकर उसके हरकते देखने से अचा है कि तुम उसे समझाओ उससे कुछ कहो देखो तुम मा बेटी की लड़ाय के बीच मैं क्या बोलू राचन वह अभी सिर्फ सोला साल की है उसे नशे की गोलियां खाने की आदत पड़ चुकी है अगर तुम एक बाप होकर उससे बात नहीं कर सकते तो फिर तुम बहुत जल्द उसे खोदोगी देखो मैंने तुम से सो बार कहा वो नहीं चाहिए थी पर उस दिन तुमने मेरी बात नहीं मानी किसी की बात नहीं मानी और तुमने उसे जंब दे दिया तुमने सिर्फ अपनी लाइफ पर बाद नहीं की मेर बभी भी कर दी सिर्फ पाइस साल में बाप बन गया था मैं कम आन सीमा ये तुम्हारा डिसिजन था राचने समध्वर्ण तो पर आप कि अब करो जो करना है कि अब कि कि अब इस वक्ति यहां क्यों आयों तुम दोनों कहां जा रहे हो यू शुट गो दिपिका कि मैं भी चलूंगी मुझे भी लिए चलो ना नहीं तुम नहीं जाओगी ना सिर्फ अभी बल्कि कभी नहीं अजू से मिलने तुम यहां कभी मताना अब वो भी यहां नहीं रहेगा कि मुझे यहां से भागा रहे हो सब लोक मुझे से पीछा के छुड़ाना चाहते हैं यू शुड़ एसल्फ थैट अधि प्लीज मुझे यहां से जाने को मत का ओ आ लाइक यू सो मँच आदी आदी पीज गो होम अगर में क्लाइंट बन गई तो तुम्हारी क्लाइंट बन कर तो मैं तुमसे मिलने आ सकती हो ना तुम्हें क्या लगता है किसी को कुछ पता नहीं है हम सब जानते हैं तुम क्या करते हो तुम उसे ले जाकर कहीं भी चुपा दो परवा नहीं लेकिन तुम जानते हो कि मुझे सर्फ तुम से मतलब है तो तुम वह करो जो तुम हमीशा करते आये हो और मुझे वह दो जो मैं अच्छी तरह जानती हूं आदी और वहां जाने के लिए मुझे किसी की हेल्प नहीं जाएए हैंड टू हैंड हाइज स्कूल में और पार्टी ड्राइव में ड्रग सप्लाइ करने वारे को अरेस्ट करने के लिए उनके लिए एक नाबालिक लड़की के स्टेट्मेंट का क्या कि मैं दूसों ड्राइख जाए हैंड कर चैंजर कुछ अजिए तक कैने ग्यार्णाच्ट अच्छाए बप्रेंट के लिए पारिट्व में नहीं है नहीं वहां। आफिए प्लाइए प्रिटि दो आड़िक लिए इससला सलेंट्विंगार्स संवार्र्णाची हमारे कर्म से हमारा भविष्य जुड़ा होता है ये उस रात मुझे समझ में आया मेरे साथ जो भी हो रहा है उसका कारण मैं ही हूँ और मुझे पश्चाता अब हुआ लेकिन मैंने अब तक जू भी किया था उसका अंजाम मुझे ही भुगतना पड़ेगा ये मैं अची तरह समझ गया दिस नाइट दिस इस दे बिगनिंग अफ दी एंड आदि भीया दीपिका बहुत अकेली है मुझसे नाराज होकर उससे दूर मत जाएए उसकी लाइफ में कोई और नहीं है भीया कुछले लन पॉष्टी मुझे में सेच भीजना मार्क याग तो गो मैं राइमान अच्छा होता हर एक रास्ते पर जिन्दिग्या में साफ साफ इशारा करती लेकिन ऐसा नहीं होता इट डेसंट दिपिका दिपिका उठो दिपिका दिपिका हलो हलो अब मैं समझा क्या होता है अब मैं समझा क्या होता है के लिए बहुत कुछ है मेरे सामने मौत बन रही थी and I was afraid अजू का फोन आय था वो पहुच गया और लॉज में चेक इन भी कर लिया मैंने उसे कुछ बताया नहीं आदी उस लड़की के साथ जो वह वह तकदीर का खेल था उसे भूल जाना ही अच्छा होगा सिर्फ तुम ही सोचते हो कि उसकी बहुत का कारण तुम उसका कारण मैं नहीं हूँ बहुत कर अंकल और नहीं हम मैंसे कोई है यह जूट हम अपने आप से और कितने दिनों तक कहते करेंगे तो पता और कर भी क्या सकते हैं आधी जब भी कोई समस्या होती है तो हम उमीद करते कि वह जल्द से जल्द हो जाए अब हम कुछ नहीं करेंगे अब मैं करूंगा और सिर्फ में करूंगा बाई वो आगया अब सर्फ मुझे अपने आप पर भरोसा था और मन में यह डर था कि अपनी बाकी के जिन्दगी में जब कोई समस्या होगे उनसे लड़ पाऊंगा या नहीं मेरी वज़े से जो नुक्सान हुआ उसके बार पाई सर्फ मुझे ही करने पड़ेगी यह सूच कर अपने आपको तसल्ली दी बटाई वस रोओ उसे छोड़ दो मुझे क्या करना है चोटी उम्र से ही इसे भूक परदाश्ट नहीं होती थी इसका पेट भरने के लिए ही मुझे पहली बार काम करना पड़ा था बाई का प्यार ऐसे ही होता है दामुदर तुम और यहां जब तक मैं फैसला नहीं लेता तब तक तुम अपने भाई के लिए मेरे साथ काम करते रहोगे पाने मेरे कामुदर यहां पता था था छंदरन यहां कामुदर पता था यहां अधिका की मौत से हरान थे डिट्रॉइट में ड्रक की वज़े से मौत की संख्या सोला सो पहुच चुकी थी दाट वस बिग न्यूस लेकिन इस कहानी में देपीका का क्या रूल था यह मैं नहीं समझा अभी मीडिया वालों से बात मत करना एक दू दिन के बाद वो लोग चले जाएंगे सीमा मैं जानता हूँ तुम इसके लिए तयार नहीं हूँ बट देपीका की मौत कोई साधारन मौत नहीं थी वो ड्रग ओवर्डोस की वज़ा से मरी यह तुम भी जानती हूँ असल में क्या हुआ था यह हमें किसी भी तरह पता लगाना होगा अफकॉस पता लगाना होगा लेकिन यहां नहीं उसके स्कूल और फ्रेंड्स से पूछ कर हमें तंग मत करो प्लीज हमें परिशान मत करो एक बात और सुनो मैं नहीं चाहता कि तुम दिपिका की मौत का बहाना बनाकर यहां आना शुरू करता हो तुम आपको तुरंट बता देंगे सीमा तुम्हें आरम की ज़रूरत है एहमद किसी और बच्ची की मौत ऐसे नहीं होनी चाहिए उसके लिए मुझे जो भी करना होगा वह करने को मैं तयार हूँ अजु को देपिका की मौत के बारे में बताया है आज नहीं तो कर उसे पता चली जाएगा न्यूज में भी तो बताया होगा ना इस सब की हमें जरूरत नहीं है हमारे काओं में हमारी जो जमीन है उस पर हम घर बनाकर चैन से जिन्दकी बिता सकते हैं अब उसके बारे में सोचना बेकार है मरने तक हमें यहीं रहना होगा क्सा और में यहीं तक हमें बाले कि जो खता से जाएगा नहीं होगा झाल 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 चंदरन चंदरन की मौत एहमद के लिए एक डेटेंड बन गई पॉलिष गंग और दामदर की बीच चर्चा के लिए अब कोई मेडियर नहीं था और दामदर यही चाहता था अब सब आम दें सामने होगा पॉलिश माफिया को भी सम्हालना था थ्री विक्स तिल दे अफ मर्जाना लेकिन दामुदर के दिमाग में कुछ हो चल रहा था वो एक कीसवा दिन था उस दिन सिर्फ मर्जाना अकेले नहीं चलने वाली थी अर्वी दन? अर्वी दो रहा था वे अर्वी दो रहा तुम जैसा सोच रही हो ऐसा कुछ नहीं है मुझे नहीं लगता कि तुम कभी भी सुदर हो गया मैंने कई लोगों से सुनाता पर कभी पिश्वास में किया सीमा प्लीज मेरी बात सुनो अब तुम्हें मुझसे जुर बोली की कोई ज़रूरत नहीं है मैं चारी हूँ समझे तुम्हें अपना दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें मेरे बिजनेस के बारे में सब कुछ पता है ना ओर रियाक्ट करने की ज़रूरत नहीं है मैंने ऐसा कोई गलत काम नहीं किया है हमारी बेटी की मौत को अभी दो हपते भी नहीं हुए और अगर तुम मुझे इस तरह से धोका देते रहे तो फिर मैं क्या करूँ कहां बताओ जो चीज घर पे नहीं मिले वह बाहर मिलता है तो कभी-कभी हो जाता है क्या कहा तुमने तेखा यह तेरी प्रब्लम है तेरे साथ इस घर में रहना बहुत बड़ी प्रब्लम है तु मगर तीपिका के साथ थोड़ा भी नर्मी से पेश आती तो वो आज हमारे साथ जिंदा रहती मैंने उसके साथ कलत बरताव किया ठीक है लेकिन तुम तो तुम तो उसके बाप थे ना दुनिया बर की औरतों के साथ घूमने के अलावा काम क्या था तुम्हें तुमने क्यों मैं नहीं समझाया उसे तुम से शादी कना मेरे सबसे बड़ी भूली तुम से जादा प्रोब्लम मुझे है उस वक्त मैं अपने घरवालों को छोड़कर तुम्हारे पास आया था और तुम मुझे गुनेगार ठहरा रही हो यह जो आहशो आराम के जिंदगी जी रही हो ना तुम जो खुषी मुझे नहीं दे पारही हो वो मुझे पाहा थूननी पड्रही है When you are with us you don't have to bother about anything that's really a good man hey look there, look there come let's try let's try bro hey baby, why don't you give me some love you can choose one at a time what do you say are you the type who likes a little rat she is biting leave her alone who is she to you doesn't matter leave the lady alone hey you listen go away from here otherwise you will face the problem we can do it और जो रुख एव लोगा। बहुता रखाब। और रखाब। वाव। झारे जो बशूदाब। यजचा आट शॉर्फ रहु चौह नाइस वे और ठांच वे जये रहुँ यही मेरे कार है अपना मुबाइल फॉंदो यह मेरा नम्मर है कोई जर्वा थो तो कॉल करना नाइट सीमा सीमा वो समझ नहीं पा रही थी कि उसे अपने जिंदगी कैसे जीनी है इसलिए वो जिंदगी से परिशान थी उस दिन जब मैंने अपने आप से कहा कि मैं उससे दुबारा मिलूँगा तब मुझे पता था वो मेरी सेकिंड चांस है लेकिन कभी कभी सेकिंड चांस बहुत महंगा होता है वो यहां रहने वाली है और कितने दिन रहेगी पुछने पर यह टेलिंग में यूँट नो साना प्लीज जड़ा चुप हो जाओ कहो तो बेटे के लिएकर माएं के चली जाती हूँ साना प्लीज मुझे एक दिन के लिए माफ कर दो मुझे ऑफिस में बहुत जरूरी काम है अब तो मुझे तयार होने दो शाम को घर लोटने से पहले मैं कुछ करता हूँ लेकिन तब तक के लिए उसके साथ अच्छी से पेशा हूँ मदद करो उसे घर से निकाल दिया गया है एहमद तुम ऐसे नहीं जा सकते तुम सूच रहा होगे मुझे नंबर दे कर खल्दी करती मुझे क्यों मिलना चाहती थी दो हफ़ते पहले मेरी बेटी की मौत हो गई उसके बिना मेरी जिन्दगी सुनी सुनी हो गए बहुत खाली बने है और तभी मेरे पती का दूसरी और के साथ आफ़र चल रहा है यह मुझे अभी बता चला यह कले की बात है इसके अलावा मेरा एक और दोस्त है कल तुमने मुझे वही ड्रॉप किया था उसका घर लेकिन अभी भी तुमने बताया नहीं कि मुझे क्यों बुलाया अभी फिलाल कुछ दिनों के लिए मेरे रहने का कुछ हब इंतिसाम कर पाऊ तो तो कल जिस घर पे मने तुम्हे ड्रॉप किया था मेरे फ्रेंड का परिवार उस घर में रह रहा है तो मेरा वहाँ पर हैना ठीक नहीं थैंक्स तुम्हारे मुम्मी पापा मेरे पिताजी नहीं है उनकी मौत की खबर मुझे दो दिन के बाद मिली थी और मेरे इमाँ औलेंडो में एक ओल्ड एज हो में रहती है ये सब उनको बताकर उन्हें क्यों दुख पहुचाऊं इसलिए कुछ दिनों के लिए तुम्हे को होटल या सब इस अपार्टमेंट में रह सकती हो उन सब जगे रहने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है अदी कई सालों से मैं सर्फ राजन की पत्नी और मा बन कर ही जी रही थी और इस बीच में रिष्टेदारों से दूर हो गई अब मुझे ये सोचना है कि जिन्दकी जीने के लिए मेरे आगे कोई रास्ता है या नहीं या यह देखना है कि सभी रास्ते बंद हो चुके हैं या नहीं इस नोट या प्रॉब्लम तुम मुझे कॉफे पिलाकर सौरी कहकर चले भी जाओगी तो चलेगा मैं इस बात का बिलकुल भी बुरा नहीं मानोंगी कॉफे मैं पिलाओंगा इसके बाद हम यहां से साथ चलेंगे अखिर वो गई कहां तुम जिसके बारे में पूछ रहे हो वो तुम्हारी बीवी है राजन यह सवाल तुम उससे जाकर पूछो आधी रात को अपने घर में रहने देने से पहले अगर तुमने यह सोचा होता कि वो किसी और की बीवी है तुम्हें यह सवाल नहीं पूछता आधी रात को अपना घर छोड़कर यहां आने की उसकी वजह मैं जानता हूं उसने मना किया इसलिए कोई अक्षन नहीं लिया नहीं तो डॉमेस्टिक अब्यूस के केस में तुम अंदर होते राजन दामोदर और उस आरके जिंसी के बीच का संबंध और तुम्हारी मनी लॉंडरिंग अक्टिविटी यह सब मैं जानता हूं जब यह केस खुलेगा तो तुम नहीं बचोगे राजन यह मेरा घर है तुम्हारे रहने के लिए जखेब काफे होगी आधी मैं कैसे तुम्हारे घर में रह सकती हूं लोग क्या कहेंगे काउन लोग तुमने कहा था कि तुम्हें पूछने कि वाले कोई भी नहीं है और फिलाल तुम्हें होटेल या फ्लैट में रखने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है है थैंक्स कि अज़िए यह क्या किया तुमने अधी यह क्या किया तुमने उस लड़की के साथ क्या हुआ यह जानने के लिए पुलिस इसे ढूनते वे जरूर आएगी और तुम कौन हो और यह यहां क्यों रह रही है इसका जवाब तुम्हें देना ही पड़ेगा उन्हें कि अधी शायद उसके पास खोने के लिए और कुछ नहीं बचा लेकिन हमारे साथ ऐसा नहीं है कि अधी अधी कुछ लोगों के पास बहुत सारे लोग थे पर भी उन्हें अपना समझ कर हमने मदद कि अब जसका कोई नहीं है उसकी मदद करने दीजें कि मत पेसा है उसक्तिव को सब्सक्तिव जब पेसा है उसक्तिव क्यणा मृत्व और आप्ट भीटव जा प्सक्तिव पेसा है एज़ी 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 तो रखनी चाहिए थी ना अब तुम ज्याला नाटक मत करो दोस्त लेट्स गो मैं रानी हूँ पासवले घर में रहती हूँ इसने मुझसे कुछ नहीं का मैं जानती हूँ बहुत कुछी हूई मैं जानती हूँ कि यहां खाने के लिए सिर्फ सूखा ब्रेड ही मिलता है इसलिए मैं खाना लेकर आई हूँ पता नहीं तुम्हीं अच्छा लगीगा या नहीं खा कर देखना तुम्हारे साथ जो भी हुआ मैं सब जानती हूँ इश्वर सब की परिक्षा लेता है ताकि हम उसे भूले नहीं तुम्हारी सारी प्रॉब्लम्स जब खत्म हो जाएंगी तब एक बार हमारे घर पर ज़रूर आना ठीक है आओगी ना तुम भी साथ आना बच्चों को ना देख पाने का दर्द किसी और को हो या फिर ना हो एक माँ को जरूर होता है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह कर दे कर दो दो टपिक कर दो हुआ। प्रिछ जाओ जाओि केहने के लिए तो यह टिपिकल अमेरिकन क्लिशे हैं फर्स्ट एर अफ कॉलेज एक्सिडेंटली प्रग्नेंसी और डिलिवरी के बाद मां से और बागी की दुनिया से विद्रो अब ऐसा लगता है यह सब मुझे नहीं करना चाहिए था अब यह सब सोचकर कोई फाइदा नहीं कोई फाइदा नहीं I need to move on move on in life और सबसे पहले मुझे यह जगे छोड़ कर जाना होगा वो जगे जिसे मैं बिलकुल भी नहीं जानती और जहां मुझे कोई नहीं जानता कहीं भी जाना चाहती हूं सेमा मुझे अपने बारे में तो मैं कुछ बताना चाहिए मुझे कुछ नहीं जानना तुम क्या थे या कौन थे मुझे कुछ नहीं जानना कर जो चाहिए कि कैसे लaking। कि मुझे मुझे कुछ नहीं जानना शेखिस इन कि घंसे कि जानी जारीं एज बधिन कि कोके मुझे अल경 मुझे को नहीं Got withdrawal छोब कर दो कि एकार दोना है श्राइब में जो रहुँ नहीं जो तो अब दो कि एकार दूल और रहुँ कि एकार दो दूल मेरे किया हुए कुछ काम अधूरे रह गए हैं उनके लिए थोड़ा वक्त लगेगा काम खतम होती कि आप यहां से चले जाएंगे कि साथ-साथ इसे जाकर गोडाउन में रखो क्यों है किसी वज़े से हमारे प्लैन में गड़वड हुई तो इन पैसों से हम नहीं शुरुवात करेंगे जाओ क्या हुआ यहां सब के सब यहां सब्सक्रा सब्सक्राु से और यहां खुझ को अच्छी तरह जानता था He wanted to own the system Be the king चन्रन के हत्या से लेकर Anthony के दबाव तक उसने अपनी टीम सॉलिड बनाई And now It was time for the final act वो चाहता था Detroit से फुसी की हो ये दामुदर रत्तम का Master Stroke था एक और ज़रूरी काम है आधी को मैं तपका देता हूँ ऐसा मत करना सल्वन अगर कहीं कुछ गलत हुआ तो उसमें हमारा हाथ नहीं होना चाहिए और अगर सब सही हुआ तो पोलिस खत्म कर देगी और फिर Detroit हमारा होगा बोलिये भसकर देखो यह बात यहीं खत्म होनी चाहिए मैं मेरे बेटे को यहां वापस लाना चाहता हूँ प्लीज मुझसे वादा करो कि तुम उसे कुछ नहीं करोगे तुम बहुत कुछ मांग रहे हैं अभासकर लगता है इसने अपना सारा करजा चुका दिया है यह सब इतनी असानी से कैसे होगा मैं जानता हूँ मुझे क्या करना यह बताओ पर उसके बाद यह सब खत्म होना चाहिए हूँ हो जाएगा सिर्फ एक काम बाकी रह गया है उसके बाद सब खत्मा लेकिन यह काम सिर्फ आदी करेगा हाँ ठीक है वो करेगा अजू सिर्फ मेरा बेटा ही नहीं है उसका भाई भी तो है यह बहाई खून का रिष्टा जजबाती फिल्म में मैंने बहुत देखी हैं बासकर लेकिन यह प्यार का पागलपन जो है ना वह उस नश्य में यह प्यार रिष्टा बहाई और खून का रिष्टा सब बोला देता है सबल कर भासकर नहीं वो करेगा नहीं तो मैं उससे काम जरूर करवाऊंगा बताओ उसे करना क्या होगा कि यह काम सिर्फ आदी का ही नहीं है तुम्हारा भी है इसमें मुझे क्या करना होगा तुम्हें गाड़ी चलाना बहुत पसंद है ना तुम सिर्फ उतना ही करो सिटी सबब्स में हमारा एक ट्रक है सब की नजरों से बचा कर उसे बताई हुई जिगे पर पहुंचाना है उसके बाद हमारा कोई भी लेने देना नहीं रहेगा आजों की वज़े से जो कर्ज हुआ है वो भी खत पहुंचाएगा एक बार बोलने से तुम्हें समझ में नहीं आता है क्या क्लीवलेंड में होटल के रूम में बैठने से क्या लागा तुम्हारा भाई हमसे बच जाए अगर तुम चाहते हो कि हम तुम्हें छोड़ दें तो तुम जितना भी जानते हो सब कुछ हमें बता दो शौन यह यह दिपिका का दोस्त है बल्व होस्पिल ले गया था यह अद्मी उस दिन देपिका को फोस्पिल ले गया था अग्स्थ में शुट गो था हॉस्पिल जाए था यस वील को मैं न जुक या माज्चुक कर रहा हूं अज्चुक आपने भचा पाएंगे आप जानते थे बासकर अंकल पिर भी आप मुझे से प्यूचे बिना उस आदमें से जाकर क्यों मिले तो और क्या करता तुम्हारी वज़े से हम सब मारे जाते हैं एक लड़की के मिलते ही तुम मुझे और मेरे परिवार को भूल गए इस तुख गए हैं मेरी आखों के असुब सुख गए हैं मुझे मेरा बेटा चाहिए उसका बाप होने के नाति अगर मुझे मेरी जान की बाजी भी लगानी पड़ी तो भी मैं तैयार रहूंगा बिल्कुल आप में जरा भी दमाग नहीं क्या भासकर अंकल उसने जैसा काव ऐसा करेंगे तो भी वजू को नहीं छोड़ेगा और हम दोनों के बीच इस दरार का कारण कौन है सीमा या उसकी बेटी जो मर चुकी है नावकरी नहीं करनी थे इसलिए जब हमने वह एक्षाप खोलने का फैसला किया तब आप किसके सामने हाथ पहला रहे थे उस समय आपको सोचना चाहिए था हां सही का मैंने बिल्कुल नहीं सोचा अगर अच्छे खाइसे परिवार वालों के जैसे सोचने वाला इंसान होता ना तो तुम जैसे आनाथ को मैं उठा कि नहीं लाता तुम्हें पता ने तुम्हारे दो चाचा उसके वावजू तुम्हारा यह हाल है मैंने तुम्हें अपने परिवार जासे रखा हमेशा लेकिन तुमने मुझे क्या सिला दिया तुम्हारे दोनों चाचाओं में से पलटके किसी ने नहीं देखा ये समझ में नहीं आया आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था उसे दिन मुझे अपनाना नहीं चाहिए था अगर आप मुझे अपना बेटा समझते तो आज आप मुझ से ऐसी बातें नहीं करते हैं अब मेरी सुनिया जिस दिन में अज्जु को लेकर हाता हूं उस दिन आप मेरे लिए अपना दर्वासा खोलना हूं चले जाओ यहां से चले जाओ अज्जु अपने बेटी और अंठी को लेकर हुआ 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 हम तेरे आने का इंतिजार करेंगे हुआ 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 है बोलो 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 दामोदर्स प्लान दे अफ मर्जाना ठंड के मौसम के बेदाई और वसंत्रितू का आग्मन करना ये एक पॉलिश हरिवाज था इस दिन का एक और नाम होने वाला था डेथ संडे तीम मर्डर होने वाले थे अट दे सेम टाइम अन्थनी का अकाउंटेंट नोवैक उसे मारने के लिए दामोदर्ने भासकर अंकल को चना पॉलिश माफिया का लीगल कंसल्टेंट अन्थनी का राइट हैं मैन को आसकी उसे मारने सल्वन का काम था बोरिस अन्थनी का सोते ला भाई और इस अन्ली वीकनेस उसे दामोदर खुद मारने वाला था बिकर्स दाट वस्परस्णल गैंग के ये तीन आदमी मौत के बारे में सुनकर वही करेंगे जो हमेशा करते हैं प्रेजिडेंसे होटेल में एक एमर्जनसी मीटिंग बलवाएंगे जहां पूरा पॉरा पॉलिश अन्डर वर्ल मौजूद होगा एक साथ एक अठा होगा इस काम के हो जाने के बाद तुम अपनी जिन्दगी जी सकते हो डेट्रायट मुझे चाहिए अधिन्दग्रण शूट मैं डिल हमेशा ऐसी होती है, लेकिन वस दिन मैंने वो किया जो मैं कभी नहीं करता, रुका और पीछे मुड़ा कि मरे छिल पीछे मेंड़ो खेंस, कि सबक्राइबदครी करकें तो म्रुपाब धुछाने दामुदर इस ट्रक में एक बम रखा हुआ है तुम्हें मेरा काम करना चाहिए था आदी तुम्हें साफ-साफ बता देना चाहिए था कि मुझे करना क्या है देखो आदी तुम्हें बताई हुई जगे पर ट्रक को छोड़ देना चाहिए था उसके बाद यू आरा फ्री मैन I'm a free man काउन है ये लोग? ये लोग पुलिस वाले है क्या? आदी, तुम सोचते बहुत हो ये गलत है यू मेड़ बिग मिस्टेक मैन आदी जस्ट दो इट तुम्हें मेरे लिए इसे करना ही होगा ये ट्रुक तुम अब कभी भी ये इसे वक्त निकलना है हमे जादा समानी बस कम समाल लेना क्या, क्या हुआ है? तुम्हारे सवाल का जवाब देनेगा टाइम नहीं है जो मैं कहता हूं, बस बो करो सफर के वक्त व्य सब कुछ पथाटल जाएगा बेटा मैं बोल रहा हूं तुम पहली बस में चड़ जाओ हम लोग आज ही डेट राइट छोड़ रहे हैं नहीं इधर मता ना हम तुमें गराज में भीलेंगे हम सब उधर ही जा रहे हैं ओके अधी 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 काया वो किदर है अधी काया है कि हमारी एक चीज उसके पास है मांगने से वो दे नहीं रहा है अगर आप उनसे कहें तो मैं पुलिस को बलाती हूं कि सलवन सलवन कि सीवा कि बच्चपन में मेरी मा कहती थी लड़कियों को परेशान मत करो गलत है ऐसा करना तो वैसा करने के लिए कि मुझे मजबूर मत करो प्लीज अभी वो कहा है वो इंपोर्टन नहीं है बट ही हैस टू चॉइस पहला वो चीज जहां पहुचानी है पहुच जाए और दूसरा वो हमें वापस करके यहां से जा सकता है उसके आने तक मैं यहीं पर रहूंगा वैसे मैं तुम्हारे बाई के जैसे हूँ तुम्हारे बाल तो गीले हैं तुम्हें बीमार नहीं पढ़ना है ना दामोदर दामोदर आये था यहां पर बता देना आदिसे हालो रिवाइन जुस्ट लिटल बिट यस फ्रीज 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 था ओके यस दिस दगाई इसी ने दीपीका को हॉस्पिटल में अडमिट किया था दीपिका की मौत के बारे में हमने उसके कोलेज उसके फ्रेंड सबसे पूछ्टच की ब्शली फ्रीज फ्रीज सबसे पूछ्टच की और कि पूछ्टच के दोरान हमें पता चला कि यह दामोदर के लिए काम करता है तुमने इस आदमी को कहीं देखा है क्या Hey Amit... 200 है वहाँ आए्ट. वोलें सोगती गाए्ट. वोलें समस्क्निंधिकेंगें गाए्ट. इसलोगाइ तरहाए्ट. शुब हैं। Seema, he is going to take care of you okay? वैसे लेखाए्ट. गाइचे लेगाए्ट. Seema..? Seema.. वजर बगेड़ा, बसका हुआ थाुआ प्रत कि अज़गा। सल्वन तुम जल्दी से जाकर वो पैसे लेकर आजो क्यों क्या हुआ वाज कहां भटेगा पता नहीं वे शुड नोट बी इंद सिटी फर सम्टाइम जल्दी लेकर आओ तो फिर आप मेरी चिंता मत रो कि प्लान है आज नहीं तो कल डिट्रोइट हमारा होगा सेल्वन हुआ जरह सब्सक्राइब कर हुआ मामी, अजुपाया साथ आएंगे ना? हाँ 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 यह लड़का पता नहीं कहां चला गया हाँ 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 डामोदर मैंने बहुत कोशिश की लेकिन मैं वो काम नहीं कर पाया मुझे माफ कर दो मुझे और मेरी परिवार को छोड़ दो प्लीज मैं जानता था कि वो काम तुम नहीं कर पाऊ गये इसलिए मैंने तुम्हें दिया था लेकिन अभी मैं उसके लिए नहीं आया कहां है आदी मैं आदी मुझे नहीं पता हो कहा है उसे मुझे कुछ बताया है नहीं मैंने कहा था कि वो तुझे दोखा देखा देखा तुने तेरे परिवार के बारे में सोचे बिना वो कमीना कहीं लापता हो गया है मैं कभी भी यह परदाश्त नहीं कर पाहूंगा भासकर मैं उससे बात करूँगा वो मेरी बात जरूर मानेगा देखना अभी भी तुझे उस पर भरोसा है मेरे पास अभी सिर्फ छे घंटे उतने समय में अगर उसे यहां लाना है तो मुझे यह करना ही पड़ेगा सॉरी भास कर सिर्फ पांच मिनट उसके बाद सब खात्म है लेकिन भास कर यह मन भोलना हो कि तेरी मौत की वज़े मैं नहीं हूँ वो आदी है फोगिव में प्रदा फोगिव में तुमने मुझे से कहा धाना कुछ में नहीं होगा कुछ नहीं होगा प्रदाए कि आपको पिर नहीं है कि अप्ट कि अपंड कि कि फोन कट मत करना सीमा मुझे जो कहने वो कहने दो श्यादा समो का दुबाना नहीं मिलेगा I am going somewhere and might not come back इससे मुझे क्या फर्क पड़ता है तुम मेरे लिए कोई माहिनी नहीं रखते मैं तुम्हारे लिए कोई नहीं हूँ मैं भी किसी को भी मुझे अपनाने के लिए नहीं कहता हूँ और जब मैं तुम्हसे मिला तो उस वक्त खुद जाने बेन ही तुम्हे अपना समझने लगा यू जब एडूना लोग जब प्रक्त आपर दो अब आप बदो प्रक्त प्रक्त वन ताम ताम प्रक्त लोग्या मैं जग कहरम वो तुम्ह तुम्ह ड्योग ड्योग फंखे रहो, दायोँ. दो अवचे खुछ. झोटेजू अबसके हैं. Josh? Josh! Josh! Jjjjjjjjjjjjjj... Jjjjjjjjjjj... सल्वन सल्वन अब कभी नहीं आएगा कि अदि आदि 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 वहरा तो इतनी अवसानी से नहीं मरें का तो ने सब कुछ बर्बाद कर दिया हम हो आदि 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 आ आदिए, tam There's a message you!! आदि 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 जो रहाँ, हुआ। आपूभवे! तुछभए! और जान," हाँ, हाहा! हो तो पहाँ! हर यहाँ यहा हर? खो ज 먼 हर औ खो हезжा प्यह लगु झाल यह वह? है है ज्याए है हैं यहाँ है 어 there comes a time when everybody has to give up Adi shit like I said you don't have to die so easy I'm not giving up not yet huh let me finish if I wanted to be your place then I would have been killed Jimmy I don't have to huh what? Anthony there's only us no no not कि अपने कि अब है और कि अपने को कि अपना प्रणाब जाए जाए झाल जाए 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 झाल वहां पर मेरी गाड़ी होगी और गाड़ी के डिक्की में पैसों से भरे दो बैग मिलेंगे उनमें से एक बैट तुम रानी अंटी को दे देना जिससे वो अपने गाउं में अपने घर खरीद पाएंगी और अज्जी और उसकी बहन को पड़ा पाएंगी और बाकी के पैसों से वो अपने जिन्देगी गुजार सकती है और वहाँ चलिशाओ चलाती जाओ और वहाँ चलिशाओ जहां तुम्हें कोई नहीं जानता और तुम्हें जगें अपनी एक नहीं शिरुबात करना और कभी कभी वापस बताना और तुम्हें कोई उन्याओ तुम्हें जच्चने जएंगी हो सकता हमने जो जिन्दगी जी थी उससे हमने कुछ आसल नहीं किया लेकिन हमारी वज़े से किसी को नहीं जिन्दगी मिली and for that, just that, मैं दुबाराज जिन्दगी जीना चाहता हूँ ताकि अन कही बाकी ये कहानी असका अंथ होना चाहिए सीमा Every story deserves an end लेकिन कुछ कहानिया खास कर इस तरह की कहानियों का अंथी एक नई शिरुवात होती है इस कहानी की शिरुवात अब होगी